Hi everyone, this is Asif Taj and welcome back to the JavaScript Master Course. और इस लेक्चर में मैं आपको Logical Operators समझाऊंगा कि Logical Operators क्या होते हैं और Logical Operators किस तरह से आपको हेल्प करते हैं मल्टीपल कंडीशंस को कंपेयर करने के लिए। अब एक बात बताता चलूं कि अगर आपने फिजिक्स में AND गेट, OR गेट या NOT गेट आपने पढ़ा है तो आपको इजीली Logical Operator समझ आएंगे। बट अगर आपने नहीं भी पढ़ा तो कोई बात नहीं, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा और जिसको आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिकली समझेंगे ना उतना ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा। बट मेक श्योर करें कि इनके कॉन्सेप्ट्स ना आपको समझ आने चाहिए और इसके थोड़े से नोट्स भी बना रहे हैं जो भी मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा। वैसे तो मैंने अपनी जो आपको लिंक प्रोवाइड की हुई है वहाँ पर ये सारे नोट्स मैं आपको दे भी दूंगा, लेकिन मेक श्योर करें कि आप इसको थोड़ा थोड़ा नोट कर लें और इसके अराउंड आपने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, राइट। तो Logical Operators हम यूज़ करते हैं मल्टीपल कंडीशंस को कंपेयर करने के लिए। अभी थोड़ी लास्ट वीडियो में मैंने आपको कंपैरिजन Operator सिखाए थे। कंपैरिजन Operator में क्या था कि आप दो नंबर्स को उनकी इक्वालिटी, उनका रिलेशन आप चेक करते हो, क्या इक्वल है, इक्वल नहीं है, बड़ा है, छोटा है, ठीक है। लेकिन जब आपके पास मल्टीपल कंडीशंस आ जाती हैं तो फिर मल्टीपल कंडीशंस को आप टेस्ट किस तरह से करते हो, उस पर्पस के लिए हम Logical Operators को यूज करते हैं, ठीक है। अब Logical Operators को चलिए सीखते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आपने किस तरह से फ्लटर कह गया हूँ, किस तरह से आपने JavaScript में Logical Operator को आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, ये वाला लिंक ऑलरेडी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, यहाँ पर आप आ जाएं तो ये देखें, यह है Logical Operator in JavaScript और Logical Operator in in JavaScript are used to perform logical operations, ठीक है। अब logical operations usually use in conditional statement like if and else, लेकिन क्योंकि हमने कंडीशनल स्टेटमेंट नहीं पढ़ा तो इसको आपने इग्नोर कर देना है। और यहाँ पर देखें फिर आपके पास है operators हैं, आपके पास AND Operator है, OR Operator है, Not Operator है, ठीक है। और यहाँ पर AND Operator क्या करता है बेसिकली, इसको हम बाद में पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले ना हम Not Operator को स्टडी करते हैं, ठीक है। देखिए जब आप कोई कंडीशन को कंपेयर करते हैं ना तो उसका एक रिजल्ट आता है, तो NOT क्या करता है उसके रिजल्ट को आपके लिए रिवर्ट कर देता है, राइट। अब देखिए उसके आप रिजल्ट को जो है वो आपके लिए क्या करता है, रिवर्ट कर देता है। अब इसको हम प्रैक्टिकली जितना ज्यादा करेंगे आपको इजीली समझ आ जाएगा, ठीक है। सो लेट्स से फॉर एग्जांपल हमने कहा, हम यहाँ पर ना एक variable डिक्लेयर करते हैं, let a is equal to twenty, right. अब यहाँ पर हमने let a is equal to जब ट्वेंटी किया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर चेक करता हूँ क्या ए जो है वो ट्वेंटी से बड़ा है या नहीं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक और variable डिक्लेयर करता हूँ लेट रिजल्ट, और उसमें इसका जो भी रिजल्ट आएगा उसको स्टोर करूंगा, ठीक है। So let a is equal to twenty, ठीक है। अब या let a is equal to twenty, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अब इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट हमें पता है कि यहाँ पर ये कोड आएगा और मैं ये ब्रेसेस भी यूज कर लेता हूँ। आपको मैथमेटिक्स में पता है कि सबसे पहले जब भी मैथमेटिक्स में इन ब्रैकेट की बेस के ऊपर इक्वेशन सॉल्व की जाती है, ठीक है। सो यहाँ पर ये आएगा और यहाँ पर ये चेक करेगा क्या a is equal to twenty, yes true है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसका रिजल्ट को यहाँ पर कंसोल कर देंगे, कंसोल मीन्स प्रिंट कर देंगे, ठीक है। सो यहाँ पर रिजल्ट, ओके, रिजल्ट, और यहाँ पर आपके पास क्या आ गया, ए आ गया, ठीक है। अब इसको मैं रन करता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका रिजल्ट आपके पास आ जाएगा 20। अब यहाँ पर ऑफ कोर्स मैंने ए प्रिंट कर दिया, सॉरी। अब हम इसका रिजल्ट प्रिंट करते हैं, सेव करते हैं और दोबारा से रन करते हैं तो इसका रिजल्ट आ जाएगा ट्रू। तो NOT साइन क्या करता है, NOT साइन आप शिफ्ट प्रेस करें और वन प्रेस करें तो ये साइन आपके पास आ जाएगा, ठीक है। NOT साइन क्या करता है, जो भी रिजल्ट आता है बूलियन में, याद रखिएगा बूलियन में, वो उसको रिवर्ट कर देता है, उसको ऑपोजिट कर देता है, उसको चेंज कर देता है। तो यहाँ पर इसका रिजल्ट क्या आया था, ट्रू आया था, ठीक है। तो ट्रू को उसने चेंज कर दिया फॉल्स, और फॉल्स फॉल्स को उसने स्टोर कर दिया रिजल्ट में, और रिजल्ट आप अभी आप प्रिंट करेंगे, ठीक है, सेव करने के बाद तो रिजल्ट आ जाएगा फॉल्स, ठीक है। तो इस तरह से जो भी आपके पास रिजल्ट आ रहा है उसको वो फॉल्स कर देता है, उसको चेंज कर देता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर क्या ए जो है वो आपके पास 21 से बड़ा है, ठीक है, इसका रिजल्ट क्या आएगा, ऑफ कोर्स ए 21 से बड़ा नहीं है, ठीक है, नहीं है ना, और ये बेसिकली आपके पास क्या है, रिलेशनल Operator है, ठीक है। तो ये कम, यहाँ पर आपके पास रिजल्ट बड़ा नहीं है, ठीक है, तो क्या होगा, इसका रिजल्ट फॉल्स आएगा, फॉल्स को वो ट्रू कर देगा, ठीक है, और ट्रू अब देखें आपके पास हो जाएगा प्रिंट, ठीक है। तो Not Operator क्या करता है, आपके पास वैल्यू को रिवर्ट कर देता है। एक तरीका यह है, आप यहाँ पे यूज कर लें, ये वाला जो Not Operator है यहाँ पे यूज कर लें, ठीक है, यहाँ पर आके, और सेकंड ये है कि आप यहाँ पर आके इसके साथ भी यूज कर सकते हैं। जो भी फाइनल बूलियन रिजल्ट आ रहा है, देखिए इसकी डेटा टाइप भी आपको पता चल रही है, इसका इसकी डेटा टाइप क्या है, बूलियन, और इसको आप यहाँ पर आके दोबारा से प्रिंट करें तो देखिए आपके पास इसका रिजल्ट चेंज हो गया, ठीक है। अब ये था Not Operator. Not Operator आपके लिए क्या करता है, ऑपोजिट कर देता है जो कुछ भी हो, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब हम ना And Operator पढ़ते हैं, ठीक है। अब And Operator बेसिकली ना दो वैल्यूज को कंपेयर कर सकते हैं। देखें अब यहाँ पर आप दो कंडीशन नहीं टेस्ट कर सकते। फॉर एग्जांपल किस तरह से करेंगे, अभी तक आपको ने नहीं सीखा तो आपको नहीं पता, ठीक है। मैं कहता हूँ कि a is greater than 21, ठीक है, ये एक कंडीशन है, और मैं दूसरी कंडीशन ये चेक करता हूँ कि क्या a is equal to 21 या a is less than 20, a is less than 21 तो नहीं कर सकता, ठीक है। मुझे एक अलग से एक अलग से variable यूज करना पड़ेगा और फिर मुझे उनको कंबाइन करना पड़ेगा। अब वो कॉम्बिनेशन किस तरह से होती है, उस पर्पस के लिए हम And और और Operator यूज करते हैं या Not Operator यूज करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम तो सबसे पहले हम ना And Operator को सीखते हैं। So for example let say let हमारे पास एक variable है a is equal to 20 और हमारे पास एक और variable है let b is equal to 25, ठीक है। सो ये हो गया 25, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ 20, और अब क्या होगा कि अब ना हम यहाँ पर अगेन चेक करेंगे, ठीक है। सो लेट कंडीशन 1, ठीक है, कंडीशन 1 variable मैंने क्रिएट किया, ठीक है, कंडीशन 1 के नाम से, और उसमें मैं ये चेक कर रहा हूँ क्या a is equal to 20, ठीक है, a is equal to 20 है, देखिए ये स्ट्रिक्ट इक्वालिटी है, ठीक है, और ये not strict नहीं है। तो यहाँ पर इसका रिजल्ट क्या आएगा, क्या a is equal to 20 है, इसका रिजल्ट हमें पता है, ठीक है, इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। एंड then आप इसको सेव करेंगे, ठीक है, देन इसको कॉपी करें, नीचे यहाँ पे प्रिंट करें और आपके पास आ जाएगी कंडीशन, सॉरी इसको, ठीक है, कंडीशन 2, और यहाँ पर हम क्या चेक करेंगे, क्या b is equal to 20 है, इसका भी रिजल्ट क्या आ जाएगा, ट्रू, ठीक है। अब हमने इन दोनों को कॉम्बिनेशन को चेक करना है कि अगर दोनों क्या ट्रू है या फॉल्स है, तो हम क्या करेंगे, लेट result okay is equal to condition one, और यहाँ पर नॉट का साइन आप इस तरह से यूज करेंगे, शिफ्ट और प्रेस सेवन, ठीक है। तो ये आपके पास, सॉरी नॉट का ही बोल गया हूँ, ये है And Operator. And Operator के लिए आपको शिफ्ट और यहाँ पर आपने, अ, सेवन प्रेस करेंगे तो आपके पास ये वाले साइन बन जाएंगे और फिर आ जाएगा कंडीशन टू, ठीक है। And Operator की अब मैं आपको क्वालिटीज बताता हूँ, और इसकी क्वालिटीज ये हैं कि जब भी कंडीशन वन और कंडीशन ट्रू होगी तो रिजल्ट आपके पास हमेशा ट्रू आएगा। याद रखिएगा, जब भी कंडीशन वन और कंडीशन ट्रू बोथ ट्रू होंगी तो रिजल्ट आपके पास ट्रू आएगा। अब इसको आप टेस्ट कर लें, देखें रिजल्ट आपके पास ट्रू आया, क्यों? क्योंकि A B is equal to twenty है और बी भी इज इक्वल टू ट्वेंटी है। लेकिन अब हम ए की वैल्यू कर देते हैं ट्वेंटी वन, ठीक है। तो अब क्या होगा, क्या A is equal to twenty है? नहीं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फॉल्स, ठीक है। तो अगर एक भी, एक भी कंडीशन आपके पास फॉल्स होगी, अब आप देखें मल्टीपल कंडीशन को यहाँ पे उनका कंपैरिजन कर रहे हैं, तो एक भी कंडीशन आपके पास क्या होगी, फॉल्स होगी, तो आपके पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। इसको रन करें, देखें आपके पास फॉल्स आ गया, ठीक है। सिमिलरली इसको आप, इसको आप कर दें ट्वेंटी और इसको आप कर दें ट्वेंटी वन, ठीक है। अब ये हो जाएगी ट्रू, क्योंकि ए इज इक्वल टू क्या है, इसको ट्वेंटी करते हैं, sorry, A is equal to क्या है, ट्वेंटी, तो ये हो गया ट्रू, और देन आपके पास B is equal to twenty course नहीं है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपके पास फॉल्स, ठीक है। तो ये जब फॉल्स होगी तो आपके पास फिर भी रिजल्ट क्या आएगा, दोबारा से सेव करें, प्रिंट करें, रिजल्ट आपके पास क्या आएगा, फॉल्स, ठीक है। तो only time in and operator आपके पास कंडीशन तब ट्रू होगी जब दोनों आपके पास कंडीशंस ट्रू होंगी, तो आपके पास रिजल्ट एंड ऑपरेशन का क्या आएगा, ट्रू, वरना आपके पास हमेशा क्या आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है। अब ये काम आप यहाँ पर भी कर सकते हैं और ये जो सेम काम आपने यहाँ पर किया, ये देखें, ये आप यहाँ पर भी कर सकते हैं, is equal to twenty and operator and B is equal to आप यहाँ पर ट्वेंटी कर दें, और आप मल्टीपल और भी यूज कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल कोई आपके पास सी variable है, C is equal to twenty, ठीक है। तो आपने मेक श्योर करना है कि सब वैल्यू अगर ट्रू है तो तब उनका रिजल्ट आपके पास ट्रू आएगा, वरना आपके पास रिजल्ट फॉल्स आएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं और इस तरह से भी कर सकते हैं। यूजुअली जब आप अच्छे प्रोग्रामर बन जाएंगे तो आप हमेशा इसको यूज करेंगे, बिकॉज देखें ये एक एक्स्ट्रा लाइन ऑफ कोड आपको लिखना पड़ रहा है जिसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर समझाने के लिए कर रहा था। अब ये था And Operator, ठीक है। अब OR Operator क्या है, OR operator is opposite of and operator, ठीक है। OR Operator कहता है कि अगर एक भी कंडीशन ट्रू है तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू आ जाएगा। और OR Operator के लिए आपने कुछ भी नहीं करना, आपने जस्ट यहाँ पर ये वाले साइंस यूज करने हैं, तो आपके पास OR Operator हो जाएगा, ठीक है। अगर OR Operator कहता है एक भी कंडीशन आपके पास क्या है, ट्रू है, या तो कंडीशन वन ट्रू है या कंडीशन, अ, टू ट्रू है, तो जो भी इनमें से एक ट्रू है, ठीक है, तो आपके पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, ट्रू। और अगर दोनों फॉल्स हैं तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, फॉल्स, वरना हमेशा आपके पास रिजल्ट ट्रू आएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहां पर देखें, क्या A is equal to twenty है, ट्रू, क्या B is equal to twenty है, ऑफ कोर्स फॉल्स, लेकिन ट्रू और फॉल्स क्या हो गया, OR Operator में आपके पास रिजल्ट ट्रू आएगा। अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ, हो सकता है थोड़ा सा आपके लिए कंफ्यूजिंग हो।
और और operator में, और operator में अगर आपके पास एक भी कंडीशन ट्रू है, ठीक है, एक भी कंडीशन ए वाली ट्रू है या बी वाली ट्रू है, एक भी कंडीशन ट्रू है तो रिजल्ट हमेशा आपके पास ट्रू आएगा। और अगर दोनों ट्रू हैं तो फिर भी रिजल्ट ट्रू आएगा। एंड अगर दोनों फॉल्स हैं, फॉर एग्जांपल इसको मैं कर देता हूँ 22 और इसको भी कर देता हूँ 22, तो अब ये हो गई है दोनों कंडीशन फॉल्स, क्योंकि a is equal to twenty of course नहीं, b is equal to twenty। तो जब भी दोनों कंडीशंस फॉल्स होंगी तो फिर आपके पास रिजल्ट तब ही आपके पास फॉल्स आएगा, वरना हमेशा रिजल्ट ट्रू आएगा। और आपने थोड़ी देर पहले सीखा था Not Operator, और अगर आप इसकी वैल्यू को रिवर्ट करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, ऑपोजिट करना चाहते हैं, तो आप Not Operator use कर लें, ठीक है। अब यहाँ पर एक और कंडीशन ये भी है, ठीक है, so let let x is equal to मैं कर देता हूँ 20, ठीक है। अब आप मल्टीपल कंडीशंस भी यूज कर सकते हो। किस तरह से यार, आप ये चेक करो कि कंडीशन 1 और कंडीशन 2 से क्या रिजल्ट आ रहा है, तो आप ब्रैकेट यूज कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। यहाँ से क्या रिजल्ट आएगा, इन दोनों की जब आपस में कैलकुलेशन होगी, JavaScript जब कोड यहाँ पर रन करेगा तो वो चेक करेगा कंडीशन 1 क्या इज इक्वल टू ट्रू है, ठीक है, और और operator use हो रहा है तो अगर पहली कंडीशन ट्रू तो दूसरी मैटर ही नहीं करती, ठीक है, अगर दूसरी ट्रू है तो पहली भी मैटर नहीं करती, बस एक इनमें से ट्रू होनी चाहिए, लेकिन हमारे पास तो दोनों क्या है, फॉल्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर समझिएगा, ठीक है, देन आप इनका कॉम्बिनेशन भी यूज कर सकते हो, और यहाँ पर आप यूज करो And Operator, एंड, ठीक है, और यहाँ पर देखें अब थोड़ा सा कोड कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है ना, x is equal to twenty, ठीक है। तो And Operator को क्या चाहिए कि दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, ठीक है। क्या हमारे पास पहली ट्रू है, थोड़ा सा आप अब थोड़ा सा लॉजिकल थिंकिंग करें, a is equal to twenty two, यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा ट्रू, नो not not, यहाँ से आपके पास आ जाएगा फॉल्स, ठीक है, फॉल्स आ गया। क्या b is equal to twenty two, यहाँ से भी आपके पास फॉल्स आ गया। तो And Operator में दोनों कंडीशंस जब आपके पास हो जाएंगी फॉल्स, तो क्या रिजल्ट आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है। फिर आप यहाँ से एक हो गया फॉल्स और यहाँ से एक हो गया ट्रू, तो इस अब देखिए ये एंड ऑपरेशन बीच में परफॉर्म हो रहा है, एक फॉल्स और दूसरा ट्रू, तो रिजल्ट क्या आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है, क्योंकि एंड में क्या था कि एक भी कंडीशन फॉल्स होगी तो रिजल्ट क्या आएगा, फॉल्स, ठीक है। देखिए ये अब आप, आप बहुत सारी कॉम्बिनेशन यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब ये कॉम्बिनेशन आपको शायद अभी समझना है, थोड़ा सा I know थोड़ा सा आपके लिए थोड़ा सा टफ होगा, इतना इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। लेकिन इनकी कॉम्बिनेशन से आप इतने ज़बरदस्त और पावरफुल अभी आगे जाके प्रैक्टिस में सॉफ्टवेयर बनाओगे ना कि आप खुद भी हैरान हो जाओगे कितना सिंपल सिंपल चीज़ें हैं और उनके बेस के ऊपर हम इतने बड़े बड़े सॉफ्टवेयर क्रिएट कर रहे हैं, राइट। अब सिमिलरली अगर आप इसको यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं, रिमूव कर लें, ठीक है। और इस तरह से आपके पास और operator है और And Operator है और Not Operator है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने आपको बताया हुआ है return true if both are true, ठीक है, and return true if at least one operand is true. Operand basically ये फर्स्ट और ये सेकंड, ठीक है। तो ये होता है, ठीक है। एंड आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ समझ आएगा। अब देखिए यार मज़े की बात यह है कि अभी आपको हो सकता है समझ ना आया हो, मैं वेट कर रहा हूँ just if and else statement का कि वहाँ तक आपको ना करवा दूँ और उसके बाद मैं आपको 10 से 15 क्वेश्चन करवाऊंगा जिसमें ये सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएंगे, इफ एल्स भी क्लियर हो जाएगा और आपको समझ आएगी कि रियल वर्ल्ड सॉफ्टवेयर बेसिकली किस तरह से क्रिएट किए जाते हैं। इस वीडियो के लिए इतना ही। आई एम होपफुल मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि आपको एंड और और Not Operator समझ आ जाए, आपको उसको यूज़ किस तरह से करना है, उनकी कम्बिनेशन किस तरह से बनानी है, कब ट्रू होते हैं कब फॉल्स होते हैं, बिकॉज ये वो चीज़ें हैं जो कि आगे जाके हमने यूज़ करनी है। सो आई होप आपकी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके अलावा मेरा व्हाट्सएप का चैनल और फेसबुक का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video and I will see you in the next one. Bye bye.